नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल किसानों की पाठशाला में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं गन्ने की फसल के बारे में। हमारी जो पेड़ी की फसल होती है उसके अंदर कल्लों की संख्या को कैसे बढ़ा सकते हैं। तो किसान भाइयों, आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें जिससे कि आप एक सही और सटीक जानकारी प्राप्त कर सकें। तो किसान भाइयों, हमारी गन्ने की फसल में जो पेड़ी की फसल होती है उसमें अगर हम कुछ बातों का विशेष ध्यान रखते हैं तो आने वाले समय में पेड़ी की फसल में कल्लों की संख्या बहुत ही अच्छी देखने को मिलेगी, जिससे कि आपको अपनी फसल से बहुत ही अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। तो किसान भाइयों, इसके लिए आपको गन्ने की फसल में पेड़ी की प्रारंभिक अवस्था से ही तैयारी करके चलना होता है। अगर आप शुरुआत से ही अच्छा करके चलते हैं तो आप अपनी फसल में बहुत ही अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। तो बात करते हैं आपको किन मुख्य बातों का ध्यान रखना है। तो सबसे पहली बात है किसान भाइयों, गन्ने की कटाई। जब गन्ने की कटाई करते हैं तो किस तरह से करनी चाहिए, क्योंकि इस पर भी कल्लों की संख्या काफ़ी निर्भर करती है। कुछ किसान भाई गन्ने को तीन से चार इंच की ऊंचाई पर से काट लेते हैं, तो ऐसे में जो टिलरिंग की समस्या है वो काफ़ी बढ़ जाती है। टिलरिंग हमें अपनी फसल में काफ़ी कम देखने को मिलती है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जब भी आप गन्ने की कटाई करें तो ज़मीन से मिलाकर करें, यानी जब भी आप गन्ने की कटाई करें तो मिट्टी से मिलाकर करें। जब आप पौधों को ज़मीन से मिलाकर काटते हैं तो आपकी फसल में टिलरिंग बहुत ही अच्छी निकल कर आती है, जिससे आपकी फसल अच्छा उत्पादन देकर जाती है। दूसरा बिंदु है किसान भाइयों, हमारे खेत में साफ़ सफाई। हमारे खेत में किसान भाइयों, गन्ने की फसल कटने के बाद खरपतवार और पत्ती का प्रकोप बहुत ही अधिक देखने को मिलता है, जिससे टिलरिंग में काफ़ी समस्या आती है। तो आपको इन सभी खरपतवारों को समय पर ख़त्म करना है, नष्ट करना है, जिससे कि आपकी फसल में अच्छी टिलरिंग आए और आप अपनी फसल से अच्छा उत्पादन ले सकें। खरपतवारों को नष्ट करने की बात करें तो इसके लिए आप निराई गुड़ाई या फिर स्प्रे कर सकते हैं। तीसरी बात जो आपको ध्यान रखनी है वो है किसान भाइयों, नमी। किसान भाइयों, फसल की प्रारंभिक अवस्था में नमी का ना होना या कम होना भी टिलरिंग में बाधा बनता है। तो जब भी आप गन्ने की फसल की कटाई करें और फसल में नमी कम हो तो पेड़ी की फसल में सिंचाई अवश्य करें, जिससे कि पर्याप्त नमी होने पर टिलरिंग बहुत ही अच्छे से हो सके। सिंचाई करने के बाद ध्यान रखें किसान भाइयों, आपको पेड़ी की फसल में जुताई भी करनी है, जिससे कि मिट्टी भुरभुरी हो जाए और टिलरिंग अच्छे से हो सके। किसान भाइयों, जब आप खेत की जुताई करें तो आपको अपनी फसल में जुताई से पहले कुछ आवश्यक खाद या आवश्यक पोषक तत्व देने हैं। तो पोषक तत्व तो आपको हम बताने वाले हैं, आपकी फसल में टिलरिंग बहुत ही अच्छी देखने को मिलेगी अगर आप इनका इस्तेमाल अपनी फसल में करते हैं।
तो पोषक तत्वों में आपको लेना है किसान भाइयों 35 से 40 किलोग्राम यूरिया, 6 से 7 किलोग्राम सल्फर, एनपीके तीन, तीस से 40 किलोग्राम, फ्यूरा एग्रो पाँच से 10 किलोग्राम और रीजेंट पाँच किलोग्राम। ये सभी दवाएँ किसान भाइयों आपको प्रति एकड़ के हिसाब से मार्केट से लाकर अच्छी तरह से मिलाकर आपको अपनी फसल में जुताई से ठीक पहले लगा देनी है। किसान भाइयों, अगर आप अपनी फसल में बताए गए खाद की मात्रा बताए गए अनुसार लगाते हैं तो आप अपनी फसल में बहुत ही अच्छी टिलरिंग देख पाएंगे, जिससे आने वाले समय में आपको आपकी फसल बहुत ही अच्छा उत्पादन देकर जाएगी। किसान।